Hello Class 1st Students, आज हम आपकी मेक्स की क्लास का पेज नूट्स का पेज नूबर 5 स्टार्ट करने जा रहे हैं आप सभी अपने मेक्स के नूट्स में से पेज नूबर 5 निकाल लीजे आज हम इसे स्टार्ट करते हैं आज हम आप पढ़ने जा रहे हैं ODDOR के बारे में। इसके फिसके सम्ने इंगिश में नमबर नीम ne Скटे हिं में हिंदी में लिखना और 1 2019 उर्डीनल नम्बर देख रहे हैं जबरे तो न की आलन नमबर्स दीखय को निए होते हैं तो हम इसके बएनियों O-R-D-I-N-L, ordinal, M-E-A-N-S means S-H-O-W-I-N-G showing O-R-D-I-O-D-R or P-O-S-I-T-I-O-N position, ordinal numbers means numbers W-H-I-C-H which S-H-O-W show P-O-S-I-T-I-O-N position in S-E-Q-U-E-N-C sequence like F-I-R-S-T first, S-E-C-O-N-D second, T-H-I-R-D third, F-O-U-R-T-H fourth, extra ordinal numbers means showing order or position, ordinal numbers क्या होते हैं जो position या किसी sequence को show करते हैं ordinal numbers means number which show position in sequence like first, second, third, fourth ordinal numbers किसी position को define करते हैं like a जैसे कि कोई सी building हुई तो किसी building के floor हम count करते हैं first floor, second floor, third floor, fifth floor या कोई game हुआ तो game का winner कैसे आता है first, second, third या हम class में अगर school में कोई top कर रहा है class में कोई result आता है तो class में first कोन आया, second कोन आया, third कोन आया यानि कि positions और showing in order यानि कि किसी क्रम में जैसे first एक फिर एक के बाद आता है two, three, two के बाद आता है, three तो जब हम किसी जगह को, किसी इनसानों को हम इसे क्रम में यानि कि एक के बाद एक position या उसका order बता रहे हैं तो वहाँ उस sequence को हम first, second, third में use करते हैं उसी को ordinal numbers कहा जाता है अब जैसे कि यहाँ पर आप pictures में देख पा रहे होंगे आपको यहाँ पर एक bus दी है, यह bus की picture बताई हुई है, जिसके अंदर अमित first पर खड़ा है, मनू, second पर है, राजू, third पर है, क्रिश, fourth पर है, हैमन, fifth पर है तो यहने कि यहाँ पर उनका क्या बताया गया है, उनकी position यहने उनका order number बताया हुआ है कि first पर कौन है, अमित, second मनू, third राजू, क्रिश, fourth और हमन, fifth यहने एक के बाद एक, उनका क्रम यहाँ पर बताया गया है तो जब यहाँ पर ऐसे क्रम या position बताया जाती है, किसी something in series में बताया जाता है तो उसे क्या कहते है, ordinal numbers, जैसे नीचे आप sentence भी आप बच्चे को read करते हुआना चाहिए आपको finger रखते हुए मेरे साथ उसे read करना है, with spelling AMIT Amit is STANDING standing at first position, याने Amit कहां घड़ा हुआ है first position पे MANU Manu is standing at second position, याने Manu खड़ी हुई है second position पे Raju is STAND stand, उसमें लगा है ING तो हम उसे पढ़ेंगे standing याने खड़े हुआ at third position, राजु खड़ा हुआ है third position पे, क्रिश is STANDING at fourth position, क्रिश कहां खड़ा हुआ है fourth position पे, ऐसे ही आपका fifth sentence क्या होगा, हेमन्त is STANDING at fifth position, जब हम किसी भी किसी भी number को उसकी position या series में define करते हैं, तो उसे ordinal number में define किया जाता है, like first, second, third, fourth, fifth, आपको F-I-R-S-T first, S-E-C-O-N-D second, T-H-I-R-T third, F-O-U-R-T-H fourth, F-I-F-T-H fifth, यह spellings, rough copy में लिखकर write करनी है, लर्द करनी है और बिना देखे, आपको यह spellings बोलते और लिखते दोनों आनी चाहिए, हाँ, यह हम इसका नीचे वाला portion देख लेते हैं, यहाँ पर आपको बताया हुआ है, number which is less in value, N-U-M-B-E-R number, W-H-I-C-H which is less in value, यहनि कि यहाँ पर आपको numbers की value का meaning समझाया हुआ है, और उनके sign बताया हुए है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको 3 stars दिख रहे हैं, और यहाँ पर आपको 5 stars दिख रहे हैं, तो बीच में यह sign बना हुआ है, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर से यह खुला हुआ है, और इस तरफ से यह बंद है, तो इस जो sign को हम क्या पढ़ते है less than तो यहां नहीं हम क्या पढ़ेंगे 3 stars is less than 5 stars यहने कि 3 is less than 5 यहने कि 3 number 5 number से छोटा है तो जो number छोटा है उसकी तरफ हम यह सा sign आएगा और जो number बढ़ा है उसकी तरफ से इसा खुला हुआ sign आएगा आप नीचे example में दे सकते हैं यहां पर 10 लिखा हुआ है और यहां पर 20 लिखा हुआ है तो अब यहां पर देखे 10 छोटा है यह 20 तो 20 की value कम है तो यहां पर less than का sign ऐसा लगएगा और खुला हुआ हुआ हूँ 20 की तरफ हम next example देख लेते हैं जिसके अंजर लिखा हुआ है 25 और यहां पर लिखा हुआ है 10 अब बताएए 25 की value जादा है यह 10 की 25 की तो 25 की value तो इसे हम क्या पढ़ते है bigger than लेकिन यहां पर आपको less than समझाया गया है तो बस आप यह समझ लीजिए कि जब इसा sign बना हुआ होता है यहां firstly इसकी चोंच इस तरफ खुली हुई होती है और इस तरफ मुखला हुआ होता है यहने कि आगे की तरफ जब छोटा नंबर लिखा हुआ होता है और पीछे की तरफ बड़ा नंबर लिखा हुआ होता है तो वहां पर हम किसका sign लगाते है less than का okay पेसी के साथ में आपका page number 5 complete होता है हम page number 6 देख लेते हैं आपका page number 6 है जहां पर आपको ordinal numbers बताय गए है a number defining the position of something in series जैसा कि मैंने आपको page number 5 पर समझाया कि जो किसी position या series number को define करता है उन numbers को ordinal numbers का जाता है तो आप यहां पर देख सकते हैं आपको 10 चिल्रन से यहां पर खड़े हुए जिनका फर्स का नाम है क्या है अना सैम टॉम मेरी रॉन जैनी किम जैक शेली इन पेट तो अब आप इनको कैसे count करेंगे आप इने वन टू थ्री फॉर count तो नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर आपको उनका number उनको बताना है यहने आपको उनका number उन्हीं ही बताना है कि कौन किस number पर है तो हम एक कैसे बोलेंगे first तो हम यहाँ पर write करेंगे first जिसे हम इसे one write ना करते हो इसमें क्या लगा देंगे sd first second s e c o nd second जिसे हम write करेंगे two हम उपर short में लिखेंगे nd तो वो क्या बन जाएगा second third t h i r d third जिसे हम three लिखकर उपर r d लगाएंगे तो वो क्या होगा third next f o u r th fourth जैने कि हमारी जो spellings होती है उनसके अंदर end में th या s t लगाकर हम उसे complete करेंगे fourth को हम क्या से write करेंगे four लिखकर उपर हम लिख सकते हैं r th fourth f i f th fifth s i x th sixth s e v e n th seventh e i g h t eighth n i n th ninth और t e n th tenth तो आपको इनकी spelling f i r s t first with his number f s one लगाकर s t first से लेकर tenth याने t e n th tenth और 10 लिखकर उपर th page यह आपको digit में और spelling में दोनों में learn करना है साथ मेरा copy में लिखकर इसकी practice भी करने हैं क्या में आपको क्या अए्य किस्यों लार